The Bold Voice के प्रोग्राम फ्रॉम एडिटर्स डेस्क में आपका खैर मकदम है। DDC यानी District Development Council के चुनाव Jammu Kashmir में हुए अब तीन महीने से ज़्यादा अरसा गुजर चुका है और हर ज़िला में DDC के चेयरमैन या चेयरपर्सन, वाइस चेयरमैन या वाइस चेयरपर्सन के चुनाव भी हो गए हैं, यानी DDC की पूरी प्रक्रिया मुकम्मल हो चुकी है। लेकिन ऐसा लगता है कि बहुत सारे DDC मेंबर्स ऐसे हैं जिन्हें अभी तक ये मालूम नहीं कि उनका दायरा इख्तियार क्या है या उन पर कौन सी जिम्मेवारियाँ आयद हुई हैं। आज के फ्रॉम एडिटर्स डेस्क के एपिसोड में हम इसी मौजू पर बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर Jammu Kashmir में DDC के चुनाव क्यों कराए गए और DDC के मेंबर्स जो हैं उन पर कौन सी जिम्मेवारियाँ आयद हुई हैं। मेरा नाम शेख नासिर है। आज के मौजू पर बात करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेहरबानी करके इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें और हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करें।
अपने कारोबार को बढ़ाइए, अपने कारोबार का प्रचार करें Jammu एंड Kashmir के fastest growing news portal The Bold Voice में एडवर्टीजमेंट देकर। ज्यादा से ज्यादा लोगों तक अपनी पहुंच को यकीनी बनाएं। मजीद जानकारी के लिए मोबाइल नंबर 7006606193 पर राबिता करें।
DDC यानी District Development Council के चुनाव गुज़श्ता साल माह दिसंबर में Jammu Kashmir में कराए गए और अब तीन महीने का अरसा गुजर चुका है। पाँच अगस्त 2019 को Jammu Kashmir में जब बहुत बड़ी तब्दीली लाई गई, Jammu Kashmir से आर्टिकल 370 को एब्रोगेट किया गया और Jammu Kashmir के हवाले से रीऑर्गेनाइजेशन बिल पास हुआ। Jammu Kashmir को दो यूनियन टेरिटरीज में तकसीम किया गया, यूनियन टेरिटरी लद्दाख और यूनियन टेरिटरी Jammu एंड Kashmir। इस बड़े फैसले के बाद Jammu Kashmir में तमाम सियासी सरगर्मियां बंद हो गई थी, तमाम पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ Jammu Kashmir में बंद हो गई थी क्योंकि बेशतर सियासी लोग नज़रबंद थे। ठीक चौदह महीने गुजर जाने के बाद अक्टूबर 2020 में मरकजी सरकार ने एक बहुत बड़ा ऐलान किया कि Jammu Kashmir में DDC चुनाव कराए जाएंगे। समझा ये जाने लगा कि शायद Jammu Kashmir में एक मरतबा फिर पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ को रिवाइव करने के लिए, Jammu Kashmir में सियासी सरगर्मियों को दोबारा से शुरू करने के लिए मरकजी सरकार ने यह बड़ा फैसला लिया है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि Jammu Kashmir से धारा 370 ख़त्म हो जाने के बाद Jammu Kashmir के अपने कवानीन Jammu Kashmir से हटाए गए और Jammu Kashmir में मरकज़ के कानून को लागू किया गया। Jammu Kashmir में पंचायती राज एक्ट 1989 के मुताबिक Jammu Kashmir में पंचेज और सरपंचेज का चुनाव होता रहा है और Jammu Kashmir में पंचेज और सरपंचेज काफ़ी अरसे से काम कर रहे थे। लेकिन उसके बाद Jammu Kashmir पंचायती राज एक्ट खत्म हो जाने के बाद Jammu Kashmir में district development block development council के चुनाव कराए गए। लेकिन 16 अक्टूबर को पंचायती राज एक्ट में एक तरमीम की गई जिसमें यह फैसला लिया गया कि Jammu Kashmir में District Development Council कायम की जाएंगी और इनका चुनाव करने का भी ऐलान किया गया। और यह भी कहा गया कि ये चुनाव पार्टी बेसिस पर कराए जाएंगे। ऐलान होते ही सभी सियासी पार्टियां इस अमल में मसरूफ़ हो गई, तमाम जगहों से पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ शुरू हो गई और बहुत बड़े बड़े ऐलान हुए और हर जगह, हर नुक्कड़ पर, हर घर में इसी मौजू पर बहस होती नज़र आई। और बहरहाल चुनाव हुए दिसंबर के महीने में Jammu Kashmir में District Development Council के चुनाव कराए गए और चुनाव के नतीजे सामने आने के बाद और एक के बाद एक ऐलान होते गए। पहला ऐलान ये हुआ कि इन चुनाव के बाद District Development Council के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन का चुनाव होगा, लेकिन एंटी डिफेक्शन लॉ इन पर हावी नहीं होगा। उसके बाद एक और ऐलान होता है कि Jammu Kashmir के कुछ अजला को चेयरमैन और वाइस चेयरमैन की जो पोस्ट है उनके लिए, उन्हें ख़वातीन के लिए या शेड्यूल ट्राइब और शेड्यूल कास्ट के लिए मखसूस रखा गया। उसके बाद Jammu Kashmir में DDC के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन चुनाव को लेकर के बड़े पैमाने पर खरीद फरोख्त शुरू हो गई। जमहूरियत को तार तार होते यहाँ लोगों ने देखा। बहरहाल वो प्रक्रिया मुकम्मल हो गई। Jammu Kashmir में DDC इलेक्शंस बड़े अच्छे तरीके से हुए और DDC इलेक्शंस के बाद चेयरमैन और वाइस चेयरमैन के इंतखाबात भी बड़े आसान तरीके से हो गए। और जैसा कि पुरानी कहावत है, All is well that ends well। बहरहाल पूरी प्रक्रिया मुकम्मल हो जाने के बाद अब तीन महीने का अरसा गुजर चुका है, लेकिन देखा यह जा रहा है कि DDC मेंबरान जो हैं वो कहीं ना कहीं जो उन्हें, जो उन पर बुनियादी जिम्मेवारी आयद हुई है उससे दूर हटते नज़र आ रहे हैं। आ, सबसे पहले हम बात करेंगे कि जब DDC जो प्रक्रिया है वो मुकम्मल हो गई तो सरकार ने फैसला लिया कि इन सभी DDC मेंबरान को ट्रेनिंग दी जाए, जहां उन्हें ये बताया जाए कि उनके दायरे इख्तियार में क्या क्या चीज़ें हैं, उन पर कौन कौन सी जिम्मेवारियाँ आयद हुई हैं। लेकिन उस ट्रेनिंग प्रोग्राम से कबल ही एक और ऐलान होता है जिसमें इनके लिए तनख्वाहों और इनके प्रोटोकॉल का भी फैसला लिया जाता है, जिससे तमाम DDC मेंबरान आग बगूला होते हैं और उन्होंने सरकार के खिलाफ एहतजाज करना शुरू कर दिया। उनका ये कहना था कि सरकार ने जो चुनाव कराने से पहले उनके साथ वादे किए थे, जो उन्हें सब्ज़ बाग दिखाए थे, वो सब झूठे निकले। उनकी तनख्वाहें और उनका प्रोटोकॉल जो है वो उन्हें, उनके लिए मौजूद नहीं है। लेकिन यहाँ एक और बात की तरफ मैं इशारा देना चाहूँगा कि चुनाव के दौरान इन मेंबरान ने भी लोगों से, वोटर से बड़े बड़े वादे किए हैं, उनको भी सब्ज़ बाग दिखाएंगे। अनकरीब ही शायद अब लोग भी उन्हें ये कहेंगे कि वो अपने वादों से, अपने जो उनके साथ सब्ज़ बाग दिखाएं, उनसे कहीं ना कहीं वो दूर हटते नज़र आ रहे हैं। बहरहाल ये समझने की हम कोशिश करेंगे कि इन मेंबरान के पास इख्तियारात क्या हैं और इनकी जिम्मेवारियाँ क्या हैं। आप सब जानते हैं कि धारा 370 हट जाने से कबल Jammu Kashmir के तमाम अजला में District Planning and Development Board हुआ करते थे और यही District Planning and Development Boards पूरे ज़िले के अंदर वेलफेयर, पब्लिक वर्क्स और डेवलपमेंट के हवाले से प्लान मुरतब करते थे, फैसले लेते थे। और चूँकि अब धारा 370 हट गई और उसके बाद DDC के चुनाव हुए तो DDC District Development Council और डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी अब District Planning and Development Board की जगह काम करेगी। ये फैसला मरकज़ी सरकार की तरफ से लिया गया था।
लिहाजा अगर मोटे तौर पर देखा जाए तो DDC के पास जो इख्तियारात हैं वो पांच शोबों को लेकर के हैं, जिनमें पहला शोबा वेलफेयर, दूसरा हेल्थ, तीसरा एजुकेशन, चौथा फाइनेंस और पांचवा पब्लिक वर्क्स एंड डेवलपमेंट का है। इन पांच शोबों से बाहर DDC को फ़िलहाल सोचने की ज़रूरत नहीं। इन्हीं पांच शोबों पर अगर वो काम करे तो लग तो ये ज़रूर लोगों को भी लगेगा कि कहीं ना कहीं वो अपने फ़राइज़ को बड़े अच्छे तरीके से अंजाम दे रहे हैं। लेकिन देखा यह जा रहा है कि DDC मेम्बरान आजकल बहुत ज़्यादा एक्टिव ज़रूर हैं, लेकिन वो इन अपने दायरे इख्तियार से बाहर होकर के काम कर रहे हैं। सबसे पहले ये देखा गया कि बहुत सारे मेम्बरान ऑफिसर्स को डराने धमकाने में मसरूफ़ हो गए हैं। कुछ लोग सोशल मीडिया पर तरह तरह की बयानबाजियाँ जो शायद उनके इख्तियार में नहीं है उनको लेकर के बात करते नज़र आते हैं। और अगर हम अपने ज़िला की बात करें तो यहाँ पर एक नई बात देखने को मिल रही है कि DDC मेम्बरान वो जो पावर प्रोजेक्ट्स ज़िला किश्तवाड़ के अंदर बन रहे हैं या जिन पर काम चल रहा है उनमें ज़्यादा दिलचस्पी उनकी नज़र आ रही है। आखिर ये DDC मेम्बरान जिनकी बुनियादी जिम्मेवारी education, health, welfare, developmental works और फाइनेंस को लेकर के है, ये अपने इस दायरे इख्तियार से, अपने इन जो इनका जो Jurisdiction है, जो इनकी जिम्मेवारी है, उससे बाहर निकल कर पावर प्रोजेक्ट्स में दिलचस्पी क्यों दिखा रहे हैं? और बड़े ही गर्व के साथ, बड़े ही अथॉरिटी के साथ वो इन पावर प्रोजेक्ट्स में रोज़गार और बाकी चीज़ों के हवाले से एहतजाज की धमकियाँ भी दे रहे हैं। और ये भी सुना गया है कि ये मेम्बरान आजकल यूनियन बाजी में भी मसरूफ़ अमल नज़र आ रहे हैं। अब सोचने की बात यह है कि जो इन पर बुनियादी ज़िम्मेवारी आयद की गई, जिसमें उन्हें हेल्थ, एजुकेशन, फाइनेंस, वेलफेयर और डेवलपमेंट का ही एक सब्जेक्ट दिया गया, उससे हट करके पावर प्रोजेक्ट की तरफ इनकी दिलचस्पी क्यों है? बहरहाल आने वाला वक्त ये ज़रूर अयां करेगा कि पावर प्रोजेक्ट्स में इन लोगों की दिलचस्पी क्यों है। आज हम इस मौजू पर बात करेंगे कि इनके जो दायरे इख्तियार है इसमें अगर डिटेल में जाने की कोशिश करें तो इन पर कौन कौन सी जिम्मेवारियाँ आयद हुई हैं। सबसे पहली जो जिम्मेवारी इन इस DDC पर रहेगी वो ये कि इस DDC को ज़िला के लिए प्लान मुरतब करना है। जो प्लान पहले district planning and development board मुरतब करता था वो प्लान अब District Development Council मुरतब करेगी। दूसरा जो जो इन पर जिम्मेवारी आयद की गई कि हर तीन महीने के बाद ये एक इजलास बुलाएंगे। तीन महीने गुजर चुके हैं, अभी तक कोई इजलास बुलाया नहीं गया है। हर तीन महीना गुजर जाने के बाद इन्होंने एक इजलास बुलाना है जिसमें बड़े बड़े फैसले लिए जाएंगे। तीसरी जो जिम्मेवारी इन पर आयद की गई है वो है कि इन्होंने जो पंचायती राज सिस्टम के तहत काम हो रहे हैं, जो बीडीसीज या पंचायत में ग्राम सभाओं में जो काम उठाए जाते हैं उन काम की निगरानी, उनकी सुपरविजन करना भी DDC मेंबर की एक जिम्मेवारी है। आप सब जानते हैं कि कितना कुछ सुपरविजन या कितनी निगरानी आजकल DDC मेंबर्स की तरफ से पंचायतों में हो रहे काम को लेकर के देखने को मिल रही है। बहरहाल ये भी एक जिम्मेवारी DDC मेंबर्स पर आयद की गई है।
चौथी जो बड़ी जिम्मेवारी इन DDC मेंबर्स पर है वो ये है कि मरकज़ी सरकार की तरफ से जो वेलफेयर स्कीम्स जारी की गई हैं, चाहे वो बेवाओं के लिए है, चाहे वो गरीब तबके के लोगों के लिए है, चाहे वो तलबा के लिए हो, चाहे वो ख़वातीन के लिए हो, यानी मरकज़ी सरकार की तरफ से जो मुख्तलिफ जो वेलफेयर स्कीम्स हैं उन्हें ज़मीनी सतह पर उनको लागू कराना, इंश्योर करना कि वो ज़मीनी सतह पर इम्प्लीमेंट हो रही है, ये भी एक DDC मेंबर की जिम्मेवारी है। बीडीसी की तरफ से जो प्लान तैयार होगा पंचायतों के हवाले से, वो पं, वो प्लान उनसे ले लेना और उस प्लान को आगे बोर्ड में मंजूरी देना और उस प्लान के मुताबिक काम कराना भी DDC मेंबर्स की जिम्मेवारी है। लेकिन ये देखने को मिल रहा है कि बहुत सारे मेंबरान ऐसे हैं जिन्हें शायद अभी तक अपनी जिम्मेवारी और अपने इख्तियारात के बारे में मालूम नहीं है। हम उम्मीद करेंगे कि पाँच साल का कार्यकाल जो DDC मेंबर्स को दिया गया है, यानी पाँच साल तक ये DDC मेंबर्स रहेंगे, जब तक ना नए DDC इलेक्शंस का ऐलान होगा या जब तक ना नए DDC मेंबर चुन कर आएंगे, शायद इन पाँच साल के अरसे में इन सभी मेंबरान को इस बात का अंदाज़ा हो जाएगा कि आखिर उनकी जिम्मेवारियाँ क्या हैं और आखिर उन्होंने उन पर जो उनका जो दायरा इख्तियार है वो क्या है और उन्हें लोगों ने किस मकसद के लिए वोट किया है। बहरहाल अगर मरकज़ी सरकार की नीयत सिर्फ इस हद तक थी कि किसी न किसी बहाने से जम्मू कश्मीर के अंदर सियासी सरगर्मियों को शुरू किया जाए, पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ को रिवाइव किया जाएगा, तो मैं समझता हूँ कि मरकज़ी सरकार अपने उस काम में कामयाब ज़रूर हुई है, क्योंकि DDC के चुनाव होने के बाद से ही जम्मू कश्मीर के अंदर पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ शुरू हो चुकी हैं। और सबसे बड़ी कामयाबी अगर सियासी हवाले से मैं समझता हूँ जम्मू कश्मीर के इन DDC इलेक्शन से मरकज़ को जो हासिल हुई, वो कहीं ना कहीं जो गुपकार अलायंस बना था, जो जो people's alliance for Gupkar declaration बना था, जो शायद मरकज़ी सरकार के लिए एक बहुत बड़ा दर्दसर बनने वाला था, वो DDC चुनाव के बाद उस पर बहुत ज़्यादा मनफी असर पड़ा है। अंदरूनी इख्तलाफात कहिए या लोगों की चुनाव में ज़्यादा दिलचस्पी कहिए, वो कहीं ना कहीं मरकज़ी सरकार उस मकसद में कामयाब ज़रूर हुई है। लेकिन लोगों ने जिस मकसद के लिए वोट किया है, अगर मरकज़ी सरकार का मकसद वही था वो उसमें कामयाब हो गई है, लेकिन लोगों ने जिस मकसद के लिए DDC मेंबरान को वोट किया था, अब इन DDC मेंबरान की जिम्मेवारी बनती है कि वो इन लोगों के साथ इंसाफ करे और जो उनके दायरे इख्तियार में है और जो उन पर जिम्मेवारियाँ आयद हुई हैं, उन जिम्मेवारियों और उन अपने दायरे इख्तियार में रहकर उन जिम्मेवारियों को पूरा करें, ना कि वो पावर प्रोजेक्ट्स पावर प्रोजेक्ट्स में मिलने वाले काम या दीगर मामलात में अपने आप को मसरूफ़ रखें। ज़रूरत इस बात की है कि जिन जिस मकसद के लिए DDC बनाई गई थी, जिस पर्पज़ के लिए लोगों ने इन्हें वोट किया है, वो पहले वो काम करें। आज का एपिसोड देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत जल्द हम एक नए मौजू के साथ हाजिर होंगे, तब तक दीजिए इजाज़त।
हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन।